Hello everyone, welcome to my channel Education Simplified by OCDC. So अगर आप NITTTR Chandigarh that is National Institute of Technical Teacher Training and Research के लिए ASSISTANT SECTION OFFICER के एग्ज़ाम की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। सो, इस वीडियो में हम करेंगे 15 most important question regarding the topic of recordkeeping. तो ऑफिस प्रोसीजर में recordkeeping एक बहुत बड़ा सेगमेंट होता है, तो इसके मेन क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने की बहुत प्रोबेबिलिटी है वो हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो कंप्लीट STUDY MATERIAL के नोट्स आप हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में परचेज़ कर सकते हैं बहुत ही नॉमिनल फीस देकर। तो उसके लिए आपको संपर्क करना है 9876371788 पे। तो करते हैं शुरू क्वेश्चन नंबर 1। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपका है, what is the first step in establishing protocols for organising physical records. तो फिजिकल रिकॉर्ड्स को संगठित करने के लिए जब प्रोटोकॉल इस्टेब्लिश करते हैं, स्थापित करते हैं, तो सबसे पहला कदम क्या होता है? तो ऑप्शन आपके पास है purchasing the recordkeeping software, कि आप recordkeeping सॉफ्टवेयर को परचेज करें, खरीदें। ऑप्शन बी है designing a filing system. Third option है conducting a record inventory and fourth option है training the staff on recordkeeping procedures. तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी, कि जब भी आपने recordkeeping के लिए इस्टेब्लिश करने हैं कुछ प्रोटोकॉल्स, तो पहला स्टेप रहता है कंडक्टिंग अ रिकॉर्ड इन्वेंट्री, कि आप एक रिकॉर्ड इन्वेंट्री का संचालन करते हैं। अब आप जानेंगे कि कंडक्टिंग अ रिकॉर्ड इन्वेंट्री का मीनिंग क्या होता है। So conducting a record inventory involves systematically cataloguing and documenting all the records within an organisation. मतलब कि आप एक संस्था के अंदर जितने भी रिकॉर्ड्स होते हैं उनको व्यवस्थित रूप से सूचीबद्ध करते हैं और उनका दस्तावेजीकरण करते हैं, मीन्स कि उनको डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, ठीक है, ताकि जब भी आपने किसी रिकॉर्ड को रिट्रीव करना है, मीन्स के फ्यूचर में, भविष्य में कभी भी आपको उस रिकॉर्ड की ज़रूरत है तो आपको ढूंढना आसान हो सके। This process typically includes identifying the types of record held, कि जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशन में रिकॉर्ड रखा हुआ है तो उसकी किस्म क्या है, वो डिजिटल है या फिर आप फिजिकल रिकॉर्ड है, ओके, वो उनकी लोकेशन क्या है, ओनरशिप राइट्स किसके पास है और रिकॉर्ड रखने का फॉर्मेट क्या है, and any associated metadata, मतलब डेटा के साथ और कोई अगर तथ्य, कोई फैक्ट्स जुड़े हुए हैं तो उसको बोलते हैं metadata. तो इन सभी को इस प्रोसेस में शामिल किया जाता है रिकॉर्ड इन्वेंट्री में।
अब आता है हमारा question number two, which of the following is benefit of organising physical record using a numerical filing system. के संख्यात्मक फाइलिंग प्रणाली का उपयोग करते हुए भौतिक रिकॉर्ड व्यवस्थित करने का निम्नलिखित में से कौन सा लाभ है? तो पहला ऑप्शन आपके पास है easy integration with digital records. इसका अर्थ ये हुआ कि न्यूमेरिकल फाइलिंग सिस्टम का उपयोग करते हुए आप फिजिकल रिकॉर्ड्स को डिजिटल रिकॉर्ड के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। ऑप्शन बी है रिड्यूस्ड रिस्क ऑफ मिसप्लेसमेंट, मतलब कि न्यूमेरिकल फाइलिंग सिस्टम का उपयोग करते हुए मिसप्लेस होने का जो रिस्क होता है किसी रिकॉर्ड का वो कम हो जाता है। ऑप्शन सी है flexibility in addressing new records, कि अगर आपने किसी न्यू रिकॉर्ड को शामिल करना है तो ऐसा आपके पास फ्लेक्सिबल हो जाता है न्यूमेरिकल सिस्टम को यूज़ करते हुए। ऑप्शन डी है quick retrieval based on the content, कि आप न्यूमेरिकल सिस्टम का उपयोग करके बहुत जल्दी किसी भी डेटा को रिट्रीव कर सकते हैं जब आपको ज़रूरत होती है। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी कि अगर आप न्यूमेरिकल फाइलिंग सिस्टम का उपयोग करते हुए फिजिकल रिकॉर्ड को रखते हैं तो उस रिकॉर्ड का भविष्य में विस्थापन का जो जोखिम होता है वो कम हो जाता है, मीन्स के मिसप्लेसमेंट होने का जो चांस है वो कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the purpose of creating a file classification system for physical records. Physical records के लिए फाइल वर्गीकरण प्रणाली मीन्स फाइल क्लासिफिकेशन सिस्टम अगर आप क्रिएट करते हैं तो उसका पर्पस क्या होता है? तो इसका आंसर आएगा option C, to categorize the records by type and importance. के फाइल क्लासिफिकेशन सिस्टम में आप किसी भी रिकॉर्ड को कैटेगराइज करते हैं, यानी कि उनकी श्रेणी बनाते हैं किसके बेस के ऊपर, टाइप एंड इम्पोर्टेंस के उस डेटा की टाइप क्या है जो आपने रिकॉर्ड रखा हुआ है और उस रिकॉर्ड की इम्पोर्टेंस क्या है, तो उसके बेसिस पे इसका आप वर्गीकरण करते हैं। Next question, which of the following is best practice for maintaining physical records. Physical records को मेंटेन करने के लिए सबसे अच्छा अभ्यास क्या है? तो इसका आंसर आएगा option D, keeping the records in temperature controlled environment, कि आप रिकॉर्ड को उस क्षेत्र में रखते हैं जहाँ पे टेम्परेचर के ऊपर नियंत्रण हो, मतलब जो तापमान है वो कंट्रोल्ड हो, ताकि जो आपका डेटा है, जो आपका रिकॉर्ड है वो वेदरिंग यानी कि मौसम के प्रभाव के कारण खराब ना हो।
तो यहाँ पे बाकी जो ऑप्शन है वो भी आपको पता होनी चाहिए। तो ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिखा है storing record in open shelves for easy access, तो ऐसा कभी नहीं करना चाहिए, किसी भी रिकॉर्ड को ओपन शेल्फ या शेल्फ्स के ऊपर नहीं रखना चाहिए। ऑप्शन बी है using paper clip instead of step staples to avoid damage, तो पेपर क्लिप का उपयोग भी नहीं करना चाहिए। ऑप्शन सी है allowing unauthorised personnel to handle the records, कि आप रिकॉर्ड को हैंडल करने के लिए कि ऐसे व्यक्ति को रख रहे हैं जिसके पास अधिकार नहीं है, तो ऐसा भी नहीं करना चाहिए। तो हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। What is the advantage of using bar code और R F I D tags for tracking the physical records. Physical record को ट्रैक करने के लिए अगर आप रेडियो फ्रिक्वेंसी आईडी या फिर बार कोड का उपयोग करते हैं तो उसका एडवांटेज क्या है? तो इसका आंसर आएगा option C, enhanced accuracy and efficiency in locating the records. कि अगर आप इनका उपयोग करते हैं बार कोड का या आर एफ आई डी का, तो इससे किसी भी रिकॉर्ड को लोकेट करने में ज़्यादा प्रभावशीलता बढ़ जाती है और एक्यूरेसी भी ज़्यादा होती है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है which of the following is characteristic of well organised digital record management system. तो डिजिटल रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम का एक सबसे मेन करैक्टरिस्टिक क्या है वो आपने बताना है। तो इसका आंसर आएगा option B, applying consistent file naming conventions. तो इसका अर्थ क्या हुआ, applying consistent file naming convention का मतलब होता है कि लगातार किसी फाइल का जो नामकरण है वो यहाँ पे लागू रहता है, इम्प्लीमेंट होता है अगर आप डिजिटल रिकॉर्ड मैनेजमेंट सिस्टम का उपयोग करते हैं। तो ये हर फाइल को एक नया नाम देके रिकॉर्ड करता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the purpose of metadata in digital record management. तो डिजिटल रिकॉर्ड प्रबंधन में Metadata का क्या पर्पस होता है, क्या उद्देश्य होता है? तो इसका आंसर आएगा option C, to provide descriptive information about the record. कि जो भी रिकॉर्ड आपने रखा हुआ है डिजिटल फॉर्म में, तो उसके बारे में कुछ और ज़्यादा डेटा आपने वर्णन किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है उसका, तो उसको बोलते हैं Metadata. अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है which of the following is security measure for protecting the digital records. Digital record को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए कौन सा सिक्योरिटी मेजर है, यानी कि एक सुरक्षा का प्रावधान है? तो इसका आंसर आएगा option C, implementing encryption for sensitive record. कि जो भी आपके पास संवेदनशील रिकॉर्ड होता है, संवेदनशील डेटा होता है, तो उनको आप एनक्रिप्ट कर देते हैं। तो एनक्रिप्ट का अर्थ होता है कि उसका मीनिंग सिर्फ वही पढ़ सकता है जिसके पास एक्सेस होगा, यानी कि अधिकार होगा।
तो encryption होने के कारण अगर ये डेटा, ये रिकॉर्ड किसी और के हाथ लग भी जाता है तो वो उसको पढ़ नहीं पाएगा क्योंकि वो एनक्रिप्टेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the purpose of version control in digital record management. Digital record प्रबंधन में संस्करण नियंत्रण का क्या उद्देश्य होता है, क्या पर्पस होता है? तो इसका आंसर आएगा option B, to prevent unauthorised editing of records. कि कोई भी अभिलेख यानी के रिकॉर्ड्स में किसी भी तरह के अनऑथराइज्ड एडिटिंग ना कर सके। सो मीनिंग क्या हुआ कि अगर किसी के पास अधिकार नहीं है लेकिन रिकॉर्ड उसके हाथ लग जाता है तो वो अपने हिसाब से उसको एडिट अगर करने की कोशिश करता है तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम डिजिटल रिकॉर्ड मैनेजमेंट में वर्जन कंट्रोल करते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, which of the following is benefit of using cloud storage for digital record. Digital record के लिए क्लाउड स्टोर स्टोरेज को उपयोग करने का क्या बेनिफिट है? तो इसका आंसर आएगा option B, reduced risk of data loss due to physical damage. कि अगर हमारे किसी हार्डवेयर को फिजिकल डैमेज हो जाता है तो उससे हमारा डेटा लॉस होने का जो चांस होता है वो मिनिमाइज हो जाता है अगर हम क्लाउड स्टोरेज यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है, how can access control be implemented in digital record management system. Digital record प्रबंधन प्रणाली में हम एक्सेस कंट्रोल कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं? तो एक्सेस क्या होता है कि जो रिकॉर्ड है उसको कौन देख सकता है, कौन पढ़ सकता है, उसको हम एक्सेस बोलते हैं। तो किसका एक्सेस हो किसका ना हो, तो ये हम कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे नियंत्रण? तो इसका आंसर आएगा option C, by assigning permission based on the role and responsibilities. कि किस एम्प्लॉय का क्या रोल है, उसकी क्या जिम्मेवारी है, तो उसके बेसिस पे हम पासवर्ड वगैरह के थ्रू उनको परमिशन दे सकते हैं कि वो इस डेटा को एक्सेस कर सकते हैं, बाकी नहीं कर सकते। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the purpose of regular backup in digital record management. So इस क्वेश्चन का अर्थ हुआ कि डिजिटल रिकॉर्ड प्रबंधन में नियमित बैकअप का क्या उद्देश्य होता है, क्या पर्पस होता है। तो आंसर आएगा option C, to restore data in case of system failure और डेटा लॉस। कि सिस्टम विफलता या डेटा हानि की स्थिति में डेटा को पुनर्स्थापित करने के लिए हम डिजिटल रिकॉर्ड प्रबंधन में नियमित बैकअप करते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following is recommended practice for ensuring the integrity of digital records. कि डिजिटल रिकॉर्ड की अखंडता को सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अनुशंसित अभ्यास है? तो इसका आंसर आएगा option C, regularly verifying the accuracy and completeness of the records, कि रिकॉर्ड की सटीकता और पूर्णता की नियमित रूप से जांच करना। तो ये आएगा आंसर ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है how can record disposal be managed in digital environment. तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि डिजिटल वातावरण में अभिलेखों यानी कि रिकॉर्ड्स का निपटारा करने के लिए कैसे प्रबंधन किया जा सकता है। तो इसका आंसर आएगा option A, by permanently deleting the records from a system. ठीक है, आप किसी भी सिस्टम में से रिकॉर्ड को स्थायी रूप से हटा सकते हैं। अब आता है लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, what is the purpose of conducting periodic audit of record keeping process. Record keeping प्रक्रियाओं में आवधिक ऑडिट करने का क्या उद्देश्य होता है, क्या पर्पस होता है। तो इसका आंसर आएगा option B, to identify the areas for improvement and compliance with the regulations. सुधार और नियमों के नियमों का अनुपालन करने के लिए क्षेत्रों की पहचान करना, मीन्स के ऐसे एरिया को आइडेंटिफाई करना जहाँ पे रिकॉर्ड कीपिंग में सुधार की ज़रूरत है और जहाँ पे आपको लगता है कि आप रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहे, तो ऐसे एरिया को आइडेंटिफाई करने के लिए हम रिकॉर्ड कीपिंग प्रोसेस में पीरियोडिक ऑडिट करवाते हैं। सो ये थे 15 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर, जिसका टॉपिक था establishment of protocols for organising and maintaining the physical and digital records. तो कंप्लीट STUDY MATERIAL आप परचेज कर सकते हैं, उसके लिए आपको संपर्क करना है 9876371788 पे। तो चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आने वाले वीडियोस के लिए आप बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे जब भी आपके एग्ज़ाम के रिलेटेड वीडियो अपलोड होंगे। Thank you, thanks for watching.